भारत माता की भारत माता की नम्मा सबका साथ सबका विकास मंत्रदा स्फूर्ति यादा भगवान बस्वेशर अवरीगे नमस्कार गळू बेडगाविया कुंदा मत्तू बेडगाविया जानरा पत्त प्रिती एड़ू मरिय लागदासी बेडगाविया नन्ना बंदू भगिनियर गे नमस्कार गळू बेडगाविया की जनता का प्यार और आशिरवाद अतुनिया है ये प्यार ये आशिरवाद पाकर हम सब को आपकी सेवा के लिए हमें दिन रात मेहनत करने की प्रेणा मिलती है आपक्या ये आशिरवाद हमारे लिए प्रेणा शक्ति बन जाता है बेडगावि की धर्ति पराना किसी तीर्थ यात्रा से कम नहीं होता ये कित्तूर की रानी चन्नम्मा और करांती वीर संगोली रायाना की भूमी आए देश आज भी इन्हें वीर्ता और गुलामी के विरूत आवाज उठाने के लिए याद करता है साथियों आज की लड़ाई हो या फिर उसके बार भारत का नवनिर्मार बेड़गावी की महत्वप्ण भूमी का हमेशा रही है आज कल हमारे देश में करनाटका में स्टार्ट अप्स की खुब चर्चा होती है लेकिन एक तरफ से देखे तो बेड़गावी में तो सो साल पहले ही स्टार्ट अप्स की शुरुवात हो गई थी सो साल पहले मैं आपको याद कराने आया हूँ बाबु राव पुसालकर जी ने सो साल पहले यहाँ एक छोटी सी यूनिट की स्थापित के साप्रा की थी तब से बेड़गावी अनेक तरह की इंडुस्ट्री के लिए इतना बड़ा बेज बन गया है बेड़गावी के इसी भूमिका ने डबल इंजिन सरकार इस दशक में और ससक्त करना चाहती है भाई और भेनों आज जिन प्रोजेस्ट का लोकारपणों और सिलान्यास किया गया है उनसे बेड़गावी के विकास में नई गती आएगी सेक्डो करोर रुपिय के प्रोजेक्स कनेक्टिविटी से जुड़े हैं पानी की व्यवस्ता से जुड़े हुए हैं आप सभी को इन सारी विकास की योजनाओं के लिए इस छेत्र की प्रगती का एक मजबूत गती देने के इस अवसर पर मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ आज बेड़गावी से पूरे हिंदुस्तान को भी बेड़ स्वगाद मिली है हिंदुस्तान के हर किसानों को आज करनाटरका से जोड़ा है बेड़गावी से जोड़ा है आज यहां से पी-एम किसान सम्मा निधी की एक और किस्त भेजी गई है सिर्फ एक ही बटन दबा कर एक ही क्लिक पर देश के करोडों किसानों के बैंक खाते में सोला हजार करोड रुपिये पहुँचे हैं यहां जो मेरे रायतु बंदु है न वो अपना मोबाइल देखें को तो मैसेज आ गया होगा दुनिया के लोगों को भी अजूबा होता है और इतनी बड़ी रकाम सोला हजार करोड रुपिया पल भर में और कोई बिचोलिया नहीं कोई कटकी कंपनी नहीं कोई करप्शन नहीं सीधा सीधा किसान के खाते में अगर कॉंग्रेस के राज होता तो प्रधान मंतरी कहते थे कॉंग्रेस के केक रुपिया भेथते हैं पंदरा पैसा पहुँछता है अगर आज उन्नोंने 16,000 करोड का सोचा होता तो आप सोचिए ते बारा तेरा हजार करूर रुपिया कहीं गयव हो गया होता लेकिन ये मोदी की सरकार है पाई पाई आपकी है आपके लिए है मैं करनाट का सहीद पुरे देश के किसान भाई बेहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ होली के त्योहार के पहले मेरे किसानों को ये होली की भी शुब कामनाए है भाई और भेनों आज का बदलता हुआ भारत हर बंचित को वरियता देते हुए एक के बाद एक विकास के काम कर रहा है हमारे देश में दसकों तक छोटे किसानों को भी नजर अंदाज किया गया था भारत में असी पचासी प्रतीवसत छोटे किसान है अब यही छोटे किसान बाजपा सरकार की प्राक्विक्ता में है पीएम किसान सम्मान निजी के माध्यम से अब तक देश के छोटे किसानों के बैंक खातों में करीब करीब डाई लाग करोड रुपिये जमा कराए जा चुके हैं आप बोलेंगे कितने किये हैं डाई लाग करोड कितने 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 डाई लाग करोड रुपिया किसानों के बैंक खातों में जमा हुए इसमें भी पच्चास हजार कडोर रुपिय से ज्यादा पैसे हमारी जो माताई बेहने किसानी के करती हैं उनके खाते में जमा हुए ये पैसे किसानों की छोटी छोटी जरुरतों को पूरा कर रहे है इन खर्चों के लिए अब उन्हें किसी दूसरे के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ता ब्याज खाओ लोगों के शर्ण नहीं जाना पड़ता बहुत उंचा ब्याज देखर के रुपिय नहीं लेने पड़ते साथियों साल 2014 के बाद से देश लगातार क्रिशी में एक सार्थक बनलाव की तरफ बढ़ रहा है भाजपा सरकार में हम क्रिशी को आदुनित्ता से जोड रहे हैं क्रिशी को भविश्य के लिए तैयार कर रहे हैं साल 2014 में जब देश ने हमें सेवा करने का आउसर दिया तो भारत का क्रिशी के लिए बजट ये आकड़ा याद रखोगे आप लोग याद रखोगे जरा जोड थे तो बोलिए याद रखोगे देखिये जब हम आए थे 2014 में सेवा के लिए आपने मोका दिया था तब भारत का क्रिशी बजट 25,000 करोड रुपिय था कितना कितना इस वार्थ हमारा क्रिशी बजट 125,000 करोड रुपिय से ज़ादा है यानि पांच गुना ज़ादा बड़ोत्री हुई है ये दिखाता है कि बीजेपी सरकार किसानों को मदद करने के लिए कितनी गंबीर है कितनी सक्रिय है हमने टेक्नोलोजी पर बल दिया जिसका लाब बें किसानों को हो रहा है आप कल पना कर सकते हैं अगर जनदन बैंक खाते ना होते मुबाइल कनेक्शन न बढ़ता आधार न होता तो क्या ये सब संभव होता क्या हमारी सरकार जादा से जादा किसानों को किसान किसान क्रेडिट कार से भी जोड रही है कोशिच यही है कि किसानों के पास बैंक से मदद पाने की सुविदा लगाता रहे हमेशा रहे साथियों इस वर्ष का बज़े हमारी खेती की आज की स्थिति के साथ साथ बविश की जरूरतों को भी एड्रेस करता है आज की जरूरत बंदारन की है स्टोरेज की है क्रिशी में आने वाली लागत को कम करने की है छोटे किसानों को संगठित करने की है इसलिए बज़ेट में सेंकरो नई बंदारन सुविदाये बनाने पर बल दिया गया है इसके साथ साथ सहकरिता के स्तर पर विस्तार करके उसका पर हमने अभुद्पुर्वा फोकस किया है प्राकृतिक खेती को प्रमोट करने के लिए भी अनेक कदम उठाए गये हैं प्राकुरतिक खेती से किसान की लागत में बहुत कमी आने वाली है नेटरल खेती में किसानों को सबसे बड़ी समस्या खाद और कितना सग बनाने में आती है अब इसमें किसानों को मदद करने के लिए हजारों सहायता केंदर बनाए जाएंगे किसान की लागत बलाने में केमिकल फर्टिलाइजर की भूमी का अधीक होती है अब हमने किसानों के लिए पी-एन प्रणाम योजना शुरू किया है इसके माध्यम से केमिकल फर्टिलाइजर का प्रवक कम करने वाले राज्यों को केंदर से अतिरिक्त मदद मिलेगी भाईयों और भेनों हम देश की क्रशी को बविश्की चुनोतियों को देखते विए हमारी पूरी किसानी ग्रामिन अर्थ वबस्ता इसमें नए प्रान लाने के लिए हम करत निष्टेएं बल दे रहे हैं त्राइमेट चेंज के कारण कितनी समझ से आ रही है यह हमारा किसाना जनुभव कर रहा है इसलिए अब हमें अपनी पुरानी परंपराओं की ताकत को फिर से याद करना होगा हमारा मोटा अनाच और मैं तो देख रहा था मोटे अनाच की सुन्दरता भी कितनी अच्छी है हमारा मोटा अनाच हर मौसम हर परिस्तित को जेलने में सक्चम है और यह सुपर फूर है मोटा अनाच सुपर फूर है यह अधिक पोशक भी होता है इसलिए इस वर्ष के बजेट में हमने मोटे अनाच को स्री अन्न के रुप में नई पहचान दी है और करनाटा का तो स्री अन्न के मामले में दुनिया का एक बड़ा केंद्र और ससक्त केंद्र है यहां तो स्री अन्न को पहले से ही शिरी धान ने कहा जाता है अनेक प्रकार के स्री अन्न यहां का किसान उगाता है करना तका की बीजेपी सरकार हमारे मुख्यमंत्री जी के नेत्रुत्व में इसके लिए किसानों को मदद भी देती है मुझे याद है कि रैता बंदू यदुरप्पा जी ने स्री अन्न को प्रोचान देने के लिए यहां कितना बड़ा अभियान चलाया था अब हमें इस स्री अन्न को पुरी दुनिया में पहुँचाना है स्री अन्न को उगाने में लागत भी कम है और पानी भी कम लगता है इसलिए ये छोटे किसानों को डबल बेनिफिट देने वाला है साथियों इस छेत्र में गन्ने की पैदावर खुब होती है भाजपा सरकार ने हमेशा गन्ना किसानों के हितों को सर्वो पर ही रखा है इस साल के बज़ेट में भी गन्ना किसानों से जुड़ा एक अहन फैसला लिया गया है सुगर कोपरेटिव द्वारा दोजार सोला सत्रा के पहले के गए पेमेंट पर टैक्स में छूट दी गई है और इसे सुगर कोपरेटिव के उपर जो दस हजार करोड रुपिय का बहुत था जो यूपिये सरकार उनके सर पे डाल के गई थी उन दस हजार करोड रुपिय का फाइदा ये मेरी सुगर कोपरेटिव को होने वाला है आप सभी को ये भी पता है कि हमारी सरकार इथेनौल के उत्पादन पर कितना जोर दे रही है इथेनौल का उत्पादन बढ़ने से गन्ना किसानों की आई भी बढ़ रही है बीते नव वर्षों में पेट्रोल में इथेनौल की ब्लेंडिंग को बढ़ा कर डेड़ प्रतिummak से 10 प्रतिस्द किया जा चुका है अब सरकार पेट्रोल में 20 प्रतिस्द इथेनौल ब्लेंडिंग का लग लेकर चल रही है जितना ही देश इतिशा में आगे बढ़ेगा उतना ही हमारे गन्ना किजानों को भी फाइदा होगा भाई और बहनों खेती हो इंदस्री हो तूरिजम हो बहतर सिक्षा हो बहतर स्वास्त हो इस सब कोच अच्छी कनेक्टिविटी से और ससक्त होते हैं इसलिए बीते वर्सों में हम करनाटका की कनेक्टिविटी पर बहुत अधिक फोकस कर रहे हैं 2014 से पहले के 5 वर्सों में करनाटका में रेलिवे का बजट कुल मिलाकर 4000 करोर रुपिय था जबकि इस वर्स करनाटका में रेलिवे के लिए साड़े साथ हजार करोर रुपिय रखे गए हैं इस वक्त करनाटका में रेलिवे के लगबक 45,000 करोर रुपिय के पर काम चल रहा है आप सोच सकते हैं कि इसके करनाटका में कितने लोगों को रोजगार मिल रहा है बेड़गावी का आदुनिक रेलिवे स्टेशन देखकर हर किसी को अस्षरे भी होता है हर किसी को गर्ब भी होता है इस आदुनिक रेलिवे स्टेशन से यहां सुविदाय तो अधिक हुई है रेलिवे को लेकर विस्वाद भी बढ़ रहा है ऐसे सांदार स्टेशन पहले लोग विदेशों में ही देखते थे अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे है करनाटका के अनेक स्टेशनों का रिल्व स्टेशनों का ऐसे ही आधुनिक अवतार में सामने लाया जा रहा है लोगदाग गाडप्रवा लाइन की डबलिंग से अब सफर तेज होगा और सुरक्षित होगा इसी प्रकार जिन नई रेल लाइनों पर आज काम सुरू हुआ है वे भी इस ठेत्र में रेल नेटवर्क को ससक्त करेगी बेड़गावी तो एजुकेशन, हेल्थ और टुरिजम के लियाद से एक बड़ा सेंटर है ऐसे में अच्छी रेल कनेक्टिविटी से इन सेक्टर्स को भी लाब होगा भाई और बेनों, बाजपा की डबल इंजिन सरकार तेज विकास की गारंटी है डबल इंजिन सरकार कैसे काम करती है इसका उदारान जल जीवन मिशन है साल 2019 तक करनाटका के गावों में सिर्फ 25 प्रतिशत परिवारों के पास घर में नल से पानी के लिए कनेक्शन था आज करनाटका में नल से जल की कवरेट डबल इंजिन सरकार के कारां हमारे मुख्यमंत्री जी के शक्रिय प्रयासों के कारां आज कवरेट साथ प्रतिशत से अधिक हो चुकी है यहां बेड़गावी के भी दो लाग से भी कम घरों में नल से जल आता था आज ये संख्या साड़े चार लाग पर पार कर चुकी है हमारी गाउं की बेहनों को पानी के लिए बटकना न पड़े सिर्फ इसी के लिए ही इस बजेट में साथ हजार करोर रुपे दिये गए है भाई और बेहनों बीजेपी सरकार समाच के हर उस छोटे से छोटे वर्क को ससक्त करने में जुटी है जिसकी पहले की सरकारों ने सूध नहीं ली थी बेड़गावी तो कारीगरों हस्त सिल्पियों का शहर रहा है ये तो वेनुग्राम यानि बास के गाउं के रुप में मश्यूर रहा है आप याद कीजिए पहले की सरकारों ने लंबे समय तक बास की कटाई पर रोक लगा दी थी हमने कानून बढ़ला और बास की खेती और वेपार के रास्ते खोल दी है इसका बहुत बड़ा लाप बास का काम करने वाले कलाकारों को हुआ है बास के अलावा या दूसरे क्राप का काम भी खूब होता है इस मर्थ के मजट में पहली बार ऐसे साथियों के लिए हम पीम विश्व कर्मा योजना लेकर आए हैं इस योजना थे ऐसे सभी साथियों को हर प्रकार की मदद दी जाएगी साथियों आज जब मैं बेड़गा भी आया हूँ तो एक और विशे पर अपनी बास रखना जरूर चाहूंगा मैं अपको याद दिलाना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस किस तरह करनाटका से नफरत करती है करनाटका के नेताओं का प्मान कॉंग्रेस की पुरानी संस्कृति का हिस्सा है जिस किसी से भी कॉंग्रेस के परिवार विशेश को दिक्कत होने लगती है उसकी कॉंग्रेस में बेज़जती शुरू कर दी जाती है इतनी आज गवा है कि कॉंग्रेस परिवार के आगे एस निजलिंग गपा और विरेंदर पाटिल जी जैसे नेताओं का अपमान कैसा किया गया था हर करनाटक के लोग जानते हैं अब एक पर फिर कॉंग्रेस का एक विशेश परिवार के आगे करनाटका के एक और नेता का अपमान किया गया है साथियों इसी धर्ती के संतान पचास वर्ष जिनका सौंसद ये कारेकाल रहा है ऐसे स्रिवान मलिकारजून खरगेजी का मैं बहुत सम्मान करता हूँ उन्होंने जनता की सेवा में अपने से जो कुछ भी हुआ करने का प्रयास किया है लेकिन उस दिन मैं देखकर बहुत दुखी हो गया जब कॉंग्रेस का अभी अधिवेशन चल रहा था च्छतिस गड़ में उस कारकम में सबसे बड़ी आयू के व्यक्ति राजनीती में सबसे सीनियर वहां पर खरगेजी मौजूद थे और वो उस पार्टी के जख से दूप थी जो भी सब खड़े थे उन सबको दूप लगना बहुत वाबाविक था लेकिन दूप में वो च्छत्री का सवभाग्यार कॉंग्रेस के सबसे बड़ी आयूवाले सबसे सीनियर कॉंग्रेस के प्रमूख खरगेजी को नसिब नहीं हुआ बगल में किसी और के लिए चाहता लगा लगया था यह बताता है कहने को तो खडगेजी कॉंग्रेस अद्यक्ष है लेकिन कॉंग्रेस में जीतर उनके साथ बरताव होता है वो देखकर पुरी दुनिया देख भी रही है और समझ भी रही है कि रिमोट कंट्रोल किसके हाथ में है परिवारबात के इसी संकंजे में आज़ देश की अनेक पार्टिया जखड़ी हुई है इसी सिकंजे से हमें देश को मुक्त कराना है इसलिए कॉंग्रेस जैसे दलों से करनाटा के लोगों को भी सतर्क रहना है और ये कॉंग्रेस के लोग इतने निरास हो गए है अब तो वो सोते हैं जब तक मोदी जिंदा है उनकी दाल गलने वाली नहीं है और इसलिए सारे आतकर कह रहे हैं मर्जा मोदी बर्जा बोदी नारे बोल रहे हैं मर्जा मोदी कुछ लोग कबर खोना ना बिजी हो गए हैं वो कह रहे हैं मोदी तेरी कबर खुदेगी मोदी तेरी कबर खुदेगी लेकिन देश कह रहा है मोदी तेरा कमल खिलेगा साथियों जब सची नियत के साथ काम होता है तब सही विकास होता है डबल इंजीन सरकार की नियत भी सक्ची है और विकास की निष्ठा भी पक्की है इसलिए हमें इस विश्वास को बनाय रखना है करना टका के देश के विकास को गती देने के लिए हमें यूही आगे बढ़ना है सबका प्राया से ही हम देश को विक्सित बनाने के सपने को पूरा कर पाएंगे और मैं आज यहां कारकम में थोड़ा देल से पहुँचा हेलिकॉप्टर से पूरे रास्ते बर बेड़ गाउने जो स्वांगत किया है जो आशिरवाद दिये है माताए, बेने, बुजूर, बच्चे अभूत पुर्वत रश्य था मैं बेड़ गावी के करना टका के इस प्यार के लिए सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ सर जुका करके उनका धन्यवाद करता हूँ आज की मेरी करना टका की आत्रा भी विशेश है क्यों कि आज सुबे मैं शिमोगा में था और वहाँ पर एरपोर्ट करना टका की जनता को सुप्रत करने का मुझे सभवागे बिला लेकिन साथ साथ हमारे बरिष्ट नेता ये दुरजप्र जी का जन्मदीन की शुकामना है देने का भी मुझा मिला और शिमोगा सी यहां आया तो आप सबने तो कमाली कर दिया ये प्यार ये आशिदवाद मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूं बेरगावी के मेरे प्यारे भाईयों बहनों करना टका के मेरे प्यारे भाईयों बहनों मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूं यह आप जो मुझे प्यार दे रहे नहीं, आप जो हम सब को आसिरवाद दे रहे नहीं, मैं इसे ब्याज समेत लोटाओंगा। भारत माता की, भारत माता की, बहुत बहुत धन्यवाद।